हे एवरीवन, तो बच्चों मैं आप लोगों से एक बहुत ही अच्छी बात डिस्कस करने आया हूँ कि आप लोग यार अक्सर बहुत सारे लोगों को देखते हो अपने अराउंड जिन लोगों की जॉब लग जाती है, सॉफ्टवेयर में चले गए, आईटी में चले गए, गूगल में चले गए, करोड़ों का पैकेज कमा रहे हैं और आप ये सोचते हो यार ये लोग कितने सक्सेसफुल हैं और मैं कितना बड़ा फेलियर हूँ कि मैं अभी भी तैयारी कर रहा हूँ, है ना। आप सक्सेस और फेलियर किससे जज कर रहे होते हो? उनके पैकेज से, उनकी जॉब से। फिर आप देखते हो यार अपने टीचर्स को, मैं हूँ, विशाल सर हैं, अदर चैनल्स पे और भी बड़े-बड़े टीचर्स हैं, आप उनको देखते हो यार इन लोगों की लाइफ कितनी मस्त है, ये लोग कितने सक्सेसफुल हैं और मैं कितना पीछे रह गया हूँ, I am not as successful. तो यार यहाँ पे बात यह आनी चाहिए कि सक्सेस की डेफिनेशन क्या है। देखो सक्सेस एक ऐसी चीज है ना जिसकी डेफिनेशन हर इंसान के अनुसार बदलती है। अब मेरे लिए पर्सनली सक्सेस का क्या मतलब है? मेरे लिए यार सक्सेस का मतलब अगर मॉनेटरी टर्म्स में बात करूँ तो you should have as much resources as you need to lead a healthy lifestyle. अब यार यूँ तो देखो अगर आप शौक अपने बड़े करोगे तो कोई लिमिट नहीं है। आज की डेट में अगर मैं सोच लूँ मुझे एक मर्सिडीज बेंज चाहिए या मैं सोच लूँ पॉर्शे चाहिए, फरारी चाहिए, तो मैं नहीं अफोर्ड कर सकता, फिर तो मैं फेलियर हूँ। और अगर मैं ये सोच लूँ एक ठीक ठाक गाड़ी चाहिए जो कि मैं अपनी फैमिली को इधर उधर ले जाने के लिए यूज कर पाऊँ, मैं सोच लूँ कि एक घर चाहिए जिसमें कि मैं ऑफिस का काम भी कर पाऊँ और रह भी पाऊँ ठीक ठाक लाइफ, तो उस हिसाब से मेरे पास इनफ रिसोर्स है। दूसरी चीज पीस ऑफ माइंड। अगर देखो लाइफ में पीस ऑफ माइंड नहीं है, if you are not happy with the kind of work you are doing, if you are not satisfied at the end of the day, then also money doesn't matter in the long run. यार देखो अगर आपके पास बहुत ज्यादा पैसा होगा लेकिन आप दिन भर स्ट्रेस्ड आउट हो, भयंकर तरीके से स्ट्रेस रहता है, आपको वक्त ही नहीं मिलता है, तो क्या होगा, आप हेल्थ लूज कर जाओगे, ठीक है। और जब आप हेल्थ लूज कर जाओगे तो इवेंचुअली ये सब पैसा किसी काम का रहेगा नहीं। तो इफेक्टिवली यार what I measure, uh, success on which basis is the basis of happiness. If a person is happy in almost all the aspect, happy होने का मतलब ये नहीं है कि रोज ही खुश हो, सारा दिन हंसे ही जा रहे हो, हंसे ही जा रहे हो पागलों की तरह, ऐसा नहीं होता। On an average, on an average you are having more good days than bad days, then you are leading a good life, and then you should consider your success, you, you should be considering yourself successful. लेकिन क्या इसका ये मतलब है ऐसे मुकाम पे पहुँचने के बाद हमको रुक जाना चाहिए? नहीं यार, आपको स्ट्राइव करना चाहिए बेटरमेंट के लिए, नो डाउट, लेकिन एट ऐसा नहीं होना चाहिए कि एट एनी कॉस्ट। जैसे मैं ये कहूँ कि मुझे यार अपना ना पैकेज बढ़ाना है, आप चाहे इसके लिए जो मर्जी सेक्रीफाइस करना पड़े। अब अगर उसके लिए आप फैमिली लाइफ सेक्रीफाइस करते हो, फ्रेंड सेक्रीफाइस करते हो, तो at the end of the day you will realise it's not worth it, आपको ऐसा फील होगा। तो आप हमेशा स्ट्राइव करो और चीजें बेटर करने के लिए, लेकिन एक बैलेंस्ड अप्रोच रखो।
बट जब तक देखो आपका करियर स्टार्ट नहीं हो जाता, जब तक कि आप एक अच्छे करियर में नहीं चले जाते, तब तक आप अपना फुल फोकस करियर पे डाल सकते हो। But once you are in a career, once you are at a certain level where you are earning as much as you should be earning, as much as you require to lead a healthy life, तब आपको सारी चीजों को बैलेंस करके चलना चाहिए, ठीक है। तो बहुत बार यार ऐसा होता है ना, जैसे आप लोगों को देख के सोचते हो ये कितना सक्सेसफुल है, वो इंटरनली बंदा इतना परेशान होता है, इतना स्ट्रेस्ड आउट होता है कि उस लेवल पे पहुँचना भी उसको लगने लगता है is was it worth it, क्योंकि उसके लिए जो सेक्रीफाइसेस उसे करने पड़े, जितनी चीजें उसे गिव अप करनी पड़ी, शायद वो कभी गिव अप करना ही नहीं चाहता था उतना कुछ। तो ये भी चीज सोचना यार, एंड ऑफ द डे क्या वो बंदा खुश है या नहीं। आपको खुश रहना है, ठीक है, तैयारी करते हुए भी आपको खुश रहना है, क्योंकि तैयारी जो आपको चीजें सिखाएगी, लाइफ में एटीट्यूड सिखाएगी, आपको कंसेप्ट जो देके जाएगी, आपको हार्ड वर्कर बनाएगी, ये जिंदगी भर आपके साथ ट्रेड्स जुड़े रहेंगे। तो सभी चीजों को बैलेंस करके चलो, तैयारी करो, अभी अपने करियर पे फोकस करो, बट इतना ज्यादा स्ट्रेस मत ले लो कि तैयारी ही वर्थ इट ना रह जाए। तो बहुत ज्यादा स्ट्रेस्ड नहीं होना है, और सक्सेस में सक्सेसफुल वो है जिसकी लाइफ में सभी चीजें, अ, प्रोपोर्शनल हैं, सभी चीजें बैलेंस्ड हैं, कोई एक चीज का एक्सेस होना और उसके चक्कर में बाकी सारी चीजें गिव अप करना, that is never ever worth it, है ना। तो always keep striving for more, always keep striving for betterment, क्योंकि success is always a journey, it is never a destination. तो जब एक मुकाम हासिल कर लेते हो तो अगले मुकाम की तरफ जाओ, लेकिन ये हमेशा ध्यान रखना उसके लिए क्या सेक्रीफाइस करना पड़ रहा है। जैसे कहते हैं ना, static friction is more than kinetic friction, तो स्टार्ट करने में आपको सेक्रीफाइसेस करने पड़ेंगे एक लेवल तक पहुँचने के लिए, और उसके बाद आपकी अप्रोच ज्यादा बैलेंस्ड हो जानी चाहिए, जिसमें कि आप ये भी मॉनिटर करते रहो कि ऐसा तो नहीं कि आप कोई चीज पाने के लिए बाकी सब कुछ खो दो, ये ध्यान रखना, ठीक है। तो आई होप कि मेरे बच्चों को ये लेसन पसंद आया हो, समझ आया हो। और बच्चों अगर आपको अपनी तैयारी मेरे साथ करनी है मेरी पर्सनल गाइडेंस में, तो अभी आपको 20% डिस्काउंट मिल रहा है Unacademy Subscription पे, प्लस और आइकॉनिक दोनों पे। तो मैं कहूंगा आप आइकॉनिक के लिए जाओ, आइकॉनिक का ऑलरेडी प्राइस रिड्यूस किया, उसके ऊपर 20% डिस्काउंट मिल रहा है। इसमें आपको हार्ड कॉपी स्टडी मटेरियल मिलेगा और एक मेंटोर मिलेगा। तो जल्दी से इस ऑफर को लपक लो एकदम, और कोड लगा देना ankitese। मेरा कोर सब्जेक्ट चल रहा है, अभी मशीन चल रहा है, इसके बाद रोटेटिंग मशीन स्टार्ट करूंगा फोर्थ ऑफ जुलाई से, then power system, power electronics, measurement. तो आप मेरे साथ अपने कोर के पूरे 35 मार्क्स पक्के कर सकते हो। बस कोड लगाना मत भूलना ankitese। Let's crack it.